हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Atiya ज़ैनब। आज मैं बात करूंगी Chaucer का कंट्रीब्यूशन क्या रहा है इंग्लिश Literature में। ये तो आप सभी को पता होगा, Chaucer is called father of English literature. English literature के फादर माने जाते हैं ये। कई सारे पोइट्स ने Chaucer के लिए अलग-अलग व्यूज़ दिए हैं, ठीक है। Chaucer is unpolished diamond, ये भी बोला गया है कि डायमंड तो थे वो, लेकिन अनपॉलिश्ड थे, ठीक है। तो बात करेंगे आज कि Chaucer ने इंग्लिश, अ, Literature को ऐसा क्या दिया है कि ये फादर कहे जाते हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है why is Chaucer called father of English literature, और you are asked what is the contribution of Chaucer, okay, so इस तरीके से Chaucer के ऊपर कुछ भी क्वेश्चन आए तो आप, अ, जो मैं आपको नोट्स देने जा रही हूँ with lucid explanation, it will help you out, believe me. तो चलिए हम बात करते हैं, Geoffrey Chaucer is the full name, ठीक है, कंप्लीट नेम इनका जॉफ्री Chaucer है। इंग्लिश Literature के फादर माने जाते हैं। क्यों? क्योंकि यही सबसे पहले शख्स हैं, सबसे पहले इंसान है कि इन्होंने जो भी लिखा, he was the first to write, जो भी लिखा what became generally well known, मतलब कि जो लिखा वाकई, अ, जनरली लोगों ने जाना उसको, ठीक है, पहचाना, समझा, and recognised poems and stories in the language of common people of his time. और उस वक्त वाकई लो-, कॉमन लोगों को समझ में आई पोएम्स क्या होती हैं, स्टोरीज क्या होती हैं, बात समझ में आ रही है। तो it was the first time when people realised कि what is poem, what is the role of story. Until that time means उस समय तक, जब Chaucer का टाइम था, उस समय तक जो लैंग्वेज थी एजुकेटेड और, अ, लोगों की, ठीक है, रिटर्न Literature लिखने के लिए लोग किस चीज़ का यूज़ करते थे, फ्रेंच का यूज़ करते थे, लैटिन का यूज़ करते थे। तो ये दोनों लैंग्वेजेस ज़्यादा you know, अ, लोग यूज़ कर रहे थे। तो उस वक्त इंग्लिश में लिखना कितनी बड़ी बात थी, इस वजह से ही इनको you know father of English, uh, literature बोला जाता है। आगे हम लोग अलग-अलग, अ, पॉइंट वाइज इनको बात करेंगे कि किस तरीके से इन्होंने, अ, कंट्रीब्यूशन दिया है। जैसे कि मैं आपको बताऊंगी कि ड्रामा जो आज हमारे पास है, शेक्सपियर के इतने अच्छे अच्छे ड्रामाज हैं, अ, क्रिस्टोफर मार्लोवे के, ओके, बहुत सारे लोगों के, तो ड्रामा का जो ओरिजिन हुआ है वो भी एक तरीके से Chaucer से ही हुआ है। कैसे हम बात करेंगे अभी, लैंग्वेज जो हमारे पास आज आई है इंग्लिश की, वो, अ, आपको पता होना चाहिए ये बात कि लैंग्वेज जो है कई सारे ल-, अलग-अलग ला-, इंग्लिश लैंग्वेज जो है कई सारे अलग-अलग लैंग्वेजेस का मिक्सचर है। इसमें कुछ हम लोगों ने फ्रेंच वर्ड्स भी बोरो किए हैं, कुछ लैटिन वर्ड्स भी लिए हैं। तो फाइनली, अ, जो हमारे तक लैंग्वेज आई है वो Chaucer ने ही शुरुआत करी थी उसकी, ओके। अगर Chaucer इंग्लिश में लिखना स्टार्ट ना कर दे तो लोगों को रियलाइज़ ही ना होता कि पोएम इंग्लिश में भी लिखी जा सकती है, ठीक है, समझ में आ रही है। पोइट्री जो आज हमारे पास है, कितने सारे लोगों ने पोइट्री लिखने पर क्रिटिसिज्म लिखा है, पोइट्री लिखी है, गॉट it. तो पोइट्री का जो जन्म हुआ है एक तरीके से वो भी Chaucer का ही कंट्रीब्यूशन रहा है। अभी बात करेंगे इस पे, अभी सिर्फ मैं आपको ऊपरी ऊपरी बता रही हूँ क्या, क्या बात करने वाले हैं हम लोग। फिर हम लोग बात करेंगे कि Chaucer का जो कंट्रीब्यूशन रहा है वर्स में, वर्स क्या होती है? राइम वर्स, ब्लैंक वर्स आपने पढ़ा होगा अगर। तो वर्सिफिकेशन में क्या-क्या Chaucer ने किस तरीके से रोल निभाया है, ये भी बात करेंगे। बस समझ में आ रही है? तो poetry, drama, versification and the very last we will talk about कि how, uh, he you know played an important role to give us language actually. Okay, so let's start. First we will talk about his contribution to language. अच्छा, इससे पहले आप एक बात मुझे बताइए, आप कहीं भी, भी out of, uh, you know out of your town या फिर out of your country even जाते हो तो ऐसी कौन सी लैंग्वेज है जो आपको सामने वाले से कनेक्ट करा देती है? It is English only. आप बाहर जाओगे, हो सकता है हिंदी नहीं आती हो लोगों को, ठीक है, हो सकता है आप उर्दू नहीं आती हो लोगों को बोलना, अरबी नहीं आती हो समझना, फ्रेंच नहीं समझ में आती है। इंग्लिश एक ऐसी you know common language है जो सभी लोग you know समझ सकते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है, मेजोरिटी की बात कर रही हूँ मैं। तो, अ, कहने की बात यह है कि वही यहाँ पे लिखा हुआ है, it was all due to Chaucer treatment. Chaucer की का ही रोल रहा है, Chaucer ने ही ऐसा किया था English language, English language को यूज़ करके अपनी पोइट्री में कि इंग्लिश का जो po-, prominent position है वो इंग्लिश ने जो सिक्योर किया है प्रोमिनेंट पोजीशन, सिर्फ आज ही नहीं उस वक्त भी, यानी कि उस वक्त भी फ्रेंच और लैटिन के कंपैरिजन में उन्होंने अपना मुकाम बता-, बनाया, ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज ने Chaucer के ज़रिए, और आज भी, ठीक है, so not today only but in that time as well. तो दोनों ही समय में अगर इंग्लिश का आपको रोल दिखाई पड़ता है तो किसकी वजह से? Chaucer की वजह से। क्यों? क्योंकि उन्होंने Chaucer अपने लैंग-, अपने पोइट्री वगैरह में इंग्लिश को प्रेफर किया था। तो it was Chaucer who preferred English language over Latin and French. Okay, उस वक्त का जो फैशन था वोग, वोग मतलब भी फैशन ही होता है, आपने देखा होगा वोग एक you know brand भी है, तो, अ, वोग का मतलब होता है फैशन। तो उस वक्त ये फैशन था यूज़ करना पोइट्स का, लैटिन और फ्रेंच में लिखना, ठीक है। च-, आप, अच्छा, उस वक्त Chaucer से पहले जो पोइट्री वगैरह लिखी, लिखी जाती थी ज़्यादातर रिलीजियस, अ, थीम्स पे लिखी जाती थी, ठीक है। चर्च के जो, अ, लोग होते थे वो बाइबल वगैरह की जो स्टोरीज होती थी, बिब्लिकल स्टोरीज जितनी भी होती थी वो सारी पोइट्री में लिखा करते थे। तो चर्च के कोट्स वगैरह में यही फ्रेंच वगैरह लैटिन वगैरह यूज़ होते थे। लेकिन Chaucer ने क्या किया, मना कर दिया उसको अडॉप्ट करने से।
किस लैंग्वेज को मना किया? फ्रेंच को और लैटिन को। और क्या यूज़ किया? इंग्लिश यूज़ किया।
हालांकि इंग्लिश लैंग्वेज जो Chaucer ने यूज़ करी थी वो पॉलिश नहीं थी। पॉलिश का मतलब है जो आज हमारे पास बढ़िया सी इंग्लिश लैंग्वेज है, सुनते हैं, कोई बोलता है तो कानों को अच्छी लगती है सुनने में, इंसान एक बार पलट के ज़रूर देखता है, ठीक है, ओके बोलने वाले को। इवन टुडे, जबकि हर किसी को आजकल इंग्लिश आने लगी है, उसके बाद भी एक, एक, एक है भौकाल बना हुआ है इंग्लिश का, ठीक है। सो इंग्लिश लैंग्वेज जो है उस वक्त जो यूज़ करी इन्होंने, हालांकि वो पॉलिश नहीं थी, ठीक है, और ना ही वोकेबलरी से भरी हुई थी, ठीक, जिस, जितना लैटिन और फ्रेंच के पास उतनी वोकैब थी, उतनी उस वक्त वोकैब इंग्लिश के पास नहीं थी, ठीक है।
इस पॉइंट में मैंने आपको कितना अच्छा यहाँ पे एक कोटेशन दिया है लोवेल का। Lowell is an American writer Thomas Lowell उन्होंने बोला कि Chaucer found his English as a dialect and left it in a language dialect किसे बोलते हैं? डायलेक्ट का मतलब होता है लोकल लैंग्वेज यानी एक पर्टिकुलर एरिया में यूज़ होने वाली लैंग्वेज को बोलते हैं डायलेक्ट यानी कि उस वक्त यूज़ किया, उस वक्त इंग्लिश डायलेक्ट थी मतलब कि एक उन वही यूज़ करते थे और कहीं नहीं यूज़ होती थी। लेकिन उन्होंने इस डायलेक्ट को यूज़ कर, करते करते क्या बना दिया? लैंग्वेज बना दिया। बात समझ में आ रही है? Now we will talk about कि चौसर का जो कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है पोइट्री में क्या रहा है। चौसर के टाइम में जो कुछ पोइट्स वगैरह, जो कंटेम्प्रेरी पोइट्स थे उनके उनके समय के, जो पोइट्री वो लोग लिख रहे थे चौसर के साथ साथ, वो सारी पोइट्री एलिगोरिकल पोइट्री थी। एलिगोरिकल मीन्स वो ज़्यादातर सिंबल्स का यूज़ करते थे, किसी चीज़ को किसी से मिलाते थे इस तरीके से। एंड एलिगोरिकल पोइट्री के जनरल जो थीम्स होती हैं, वो क्या होती हैं? वो जनरली रिलीजियस थीम्स को लेते थे। बस समझ में आ रही है? रिलीजियस थीम्स पे लिखते थे हिस्टोरिकल थीम्स पे लिखते थे, बस इसी के बारे में ज़्यादातर लिखते थे, ठीक है? तो इंसान उस पर नहीं जुड़ पाता था। क्यों? क्योंकि वो गॉड लाइक चीज़ों की बात करते थे हमेशा। तो उनकी जो रियलिटी ऑफ़ टाइम से कोई रिलेशनशिप नहीं होता था ऐसी पोएम्स का। बात समझ में आ रही है? So he used who used the poets contemporary poets of Chaucer used allegorical poetry which had no relationship with reality of time. लेकिन चौसर की बात करें तो देखिए चौसर के जो कैंटरबरी टेल्स हैं, अगर आपने पढ़ी हो तो उसमें इतने अच्छे अच्छे कैरेक्टर्स और डिफरेंट कैरेक्टर्स, कोई कैरेक्टर किसी कैरेक्टर से मैच नहीं करता है। कैंटरबरी टेल्स बहुत फ़ेमस है, अगर आपने नहीं पढ़ी हो तो पढ़िएगा ज़रूर, अगर आप इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो। तो चौसर की जो कैंटरबरी टेल्स हैं, आपको देखने को मिलेगा रियलिटी उसके अंदर, वाकई जो रियल लाइफ में होता है, गॉट it. तो उनकी पोएम्स में सीधे लोगों को किससे जोड़ा? लाइफ से जोड़ा। बात समझ में आ रही है? हर कैरेक्टर जो डिस्क्राइब किया गया है कैंटरबरी टेल्स में, टेल्स का मतलब भी समझ लो आप कहानियाँ, तो इसमें इन्होंने पर्टिकुलर कहानियाँ लिखी हैं कई सारी अलग अलग लोग। तो जो कैरेक्टर्स लिए हैं, एक नाइट का कैरेक्टर लिया, knight N I G S T knight नहीं, K N I G S T knight का मतलब होता है योद्धा। एक योद्धा को दिखाया तो वाकई जैसा होता है वैसा दिखाया, एक नर्स को दिखाया तो बढ़िया दिखाया है, कॉमन लाइफ के लोगों को जोड़ा है, ठीक है, अपने इस पोएम में। और किसी भी कैरेक्टर को एक्सैजरेट नहीं किया है। एक्सैजरेट का मतलब बढ़ाया चढ़ाया नहीं है, मतलब जो वाकई होते हैं जनरल लाइफ में जो पाए जाते हैं वो किया है। और अंडर रेट भी नहीं किया है, मतलब ऐसा नहीं हो किया कि जो नहीं होता वो दिखा दिया, तो ना बढ़ाया और ना घटाया, तो ना अंडर रेट किया ना एक्सैजरेट किया character. Let's discuss Chaucer's contribution to drama, कि ड्रामा में किस तरीके से हम चौसर का कंट्रीब्यूशन देखते हैं। अब आप बोलोगे कि चौसर ने तो कोई ड्रामा नहीं लिखा है, तो इस तरह ऐसे कैसे हो सकता है कि चौसर ने ड्रामा में कंट्रीब्यूशन दिया हो? सो आप उस पर डिस्कशन करेंगे कि किस तरीके से चौसर का कंट्रीब्यूशन रहा है। चौसर की पोइट्री में कुछ ऐसा दम था, ठीक है, कि उसने ड्रामा को डेवलप किया। कैसे? चौसर का जो मेन आप याद रखना है वर्क, वो वही कैंटरबरी टेल्स।
ठीक है, दस काम, दस वाक्यों पर भारी है उनका ये वर्क कैंटरबरी टेल्स ठीक है। उस टाइम में लिख पाना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो कैंटरबरी टेल्स के जो अगर आप कैरेक्टर्स को देखें, अभी हमने बात करी, उन्होंने ना अंडर रेट किया है और ना ही एक्सैजरेट किया है, ठीक। तो जो कैरेक्टर्स को दिखाया उन्होंने, तो कैरेक्टर्स जब लोगों ने देखा कि यार कैरेक्टर्स के ऊपर भी तो लिखी जा सकती है पोएम्स, तो इससे क्या हुआ, लोगों ने सोचा कि एक और तरीके से सोचा जा, सो, सोचा जा सकता है कि अलग अलग कैरेक्टर्स को लिया जाए और आपस में बात बात करा के एक, एक ड्रामा बनाया जाए। तो इन्हीं के कैरेक्टराइजेशन जो, जो कि Chaucer ने किया, यही फर्स्ट एलिमेंट बन गया ड्रामा को राइज देने में। बात समझ में आ रही है आपको, लाइन समझ में आई? Characterization in the Canterbury Tales is said to be the first element of drama that gave rise to uh, drama. Fine? I, I wish आपको ये लाइन बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। एंड जनरली आपको पता है, इससे मैंने अभी बात करी कि ड्रामा कुछ नहीं है बल्कि क्या है, डायलॉग्स का तो कलेक्शन ही तो होता है ड्रामा। एक लोग बात कर रहे हैं, दूसरा बात कर रहा है, अपने अपने मुंह से बोल रहे हैं कैरेक्टर्स, ये तो ड्रामा होता है। और ये हम कहाँ देखते हैं, कैंटरबरी टेल्स में देखते हैं कि उसमें क्या होता है, जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो सब अपनी कहानी सुनाते हैं, एक एक कहानी सबको सुनाना होता है उसमें, तो वो बोल के तो सुना रहे हैं, एक दूसरा सुन रहा है उसकी कहानी को, समझ में आ रही है। तो एक तरीके से क्या हुआ, डायलॉग्स के ज़रिए उन्होंने अपने इस वर्क को प्रोड्यूस किया था। तो यहाँ से Chaucer के कैरेक्टर्स क्या है, are free to talk about everything, they are they were talking about everything. Okay, why it is called कि एवरीथिंग, क्योंकि वो अपने अपने लाइफ के बारे में बता रहे हैं एक दूसरे को, कैरेक्टर्स जो हैं। ओके, एंड उसमें ऑथर का इंटरवेंशन, इंटरवेंशन किसे कहते हैं, इंटरफेयर। ओके, मतलब कि ऑथर उसमें कुछ नहीं बोल रहा है, एक कैरेक्टर बात कर रहा है, दूसरा कैरेक्टर बात कर रहा है। तो इस तरीके से हमने देखा कि Chaucer का ड्रामा में you know role रहा है अच्छा खासा। अब हम बात करेंगे कि Chaucer का वर्सिफिकेशन में क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। वर्सिफिकेशन यानी कि किस तरीके से उन्होंने वर्स को आगे बढ़ाया है पोइट्री लिखने में। Chaucer के टाइम में जो पोइट्री लिखी जा रही थी उसका जो पैटर्न था, वर्ड्स वगैरह जो भी लिया करते थे वो लोग, पैटर्न जो होता था वो रॉ शेप था, मतलब पक्का हुआ नहीं था, कच्चा कच्चा था। कच्चा कच्चा मीन्स एक ग्लोरीफाइड वे नहीं आता था, वर्ड्स अरेंजमेंट सही नहीं होता था, ठीक है। तो Chaucer ने क्या किया, एक्सपेरिमेंट्स किए कि इतनी बेकार तो ये लोग लिख रहे हैं, हम कम से कम कुछ अच्छा लिखें, कुछ बदलाव करें, कुछ एक्सपेरिमेंट करें, समझ में आ रही है। तो उस रॉ शेप में उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स डाले कई कई वर्सिफिकेशन, अलग अलग तरीके के वर्ड्स को यूज़ करके, और उसको नया शेप दिया। ओके, उनके कॉन्टेम्प्रेरीज यानी उस वक्त जो लोग थे पोइट पोइट्स वगैरह, वो पोइट्स क्या करते थे, एलिट्रेशन का ज़्यादा यूज़ करते थे अपने पोइट्री में, ठीक है। They were suited to, suited to मतलब they were habitual to using alliteration. Alliteration क्या होता है, repetition of letters in a same line, okay, और a phrase. For example, Peter Piper picked a peck of pickled pepper. So what I'm doing here actually, I'm giving you a sentence in which I'm repeating the letter P repeatedly. So what is used here in this sentence alliteration. So alliteration का मतलब होता है रिपीटिशन ऑफ सेम लेटर्स। तो Chaucer ने एलिट्रेशन का यूज़ ना करके एक ड्रास्टिक चेंज लाया उसमें, इस ट्रेडिशन को उन्होंने नहीं यूज़ किया, बल्कि उन्होंने क्या किया, ओल्ड फैशन जो एलिट्रेशन होता था उसमें नंबर ऑफ सिलेबल्स जो होते थे इरेगुलर होते थे। अब आप बोलोगे सिलेबल्स क्या होता है? So basically syllable is a word और a part of word which contains vowel sound. What is the meaning of this? किसी भी वर्ड का हिस्सा या खुद वो वर्ड, किसी बड़े वर्ड के अंदर दो वर्ड्स होते हैं, तो कोई वर्ड और या फिर वर्ड का पार्ट जो एक वोवल साउंड को कंटेन करता हो और उससे मिलके पूरा वर्ड बोला जाता हो, उसे कहते हैं syllables. For example beautiful. So beautiful जब मैंने बोला तो मैंने तीन जगह पॉज लिया, ब्यूटीफुल। सो ये कहलाएंगे सिलेबल्स। सो ब्यूटीफुल वर्ड में कितने सिलेबल्स हुए? थ्री सिलेबल्स हुए। सिमिलरली इंफॉर्मेशन। सो इंफॉर्मेशन जब आप बोलते हो तो कितनी जगह रुकते हो? Information. So information, there are four syllables. Okay, तो जो ओल्ड फैशन में जो अलिट्रेशन में इन लोग यूज़ करते थे सिलेबल्स, वो इरेगुलर होते थे। मतलब कि कोई वर्ड यूज़ करे जिसमें दो सिलेबल्स हैं, फिर किसी में कोई यूज़ करे जिसमें तीन सिलेबल्स हैं। मतलब कि सिलेबल्स का ये क्यों यूज़ होता है? क्योंकि बोलने में अच्छी लगे पोएम, कहीं पे कोई लंबा सा वर्ड है उसके बाद छोटा सा वर्ड है, तो वो इरेगुलर सिलेबल्स आप यूज़ कर रहे हो, तो इसका मतलब आपकी पोएम में सुंदरता नहीं रह जाएगी। तो यही Chaucer ने बोला, इरेगुलरिटी हटाई सिलेबल से, एक रेगुलरिटी लेके आई। तो रेगुलर सिलेबल्स का यूज़ किया एंड उन्होंने राइम का यूज़ किया एंड साथ में जो पहले के कॉन्टेम्प्रेरी पोइट्स उनके फ्रीक्वेंट रिपीटेशन कर रहे थे वर्ड्स का, वो नहीं किया। तो ये तीन चीज़ जो है उनके यू नो वर्सिफिकेशन में पाई गई। So finally we have talked about four major you know fields जहाँ पे इनका रोल रहा है, पोइट्री, वर्सिफिकेशन, Language, ड्रामा। अगर एक्सप्लेनेशन वाकई अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए please. Thank you for watching.